पॉर्शन जूलर्ज पॉर्शन को बढ़ाना है देश को बढ़ाना है बालबिकास प्रियोजनादिकारी कारेयले द्रंग स्थित खुन्नू के सुज़ने से ग्राम पंचाय सीलिंग में परधान पन्या देवी की अध्यक्षता में राष्ट्य पोशन महाबरस्तर पर आयोजित किया गया इसमें ब्रत परिवेशी का द्रंग अनीता देवी ने स्थानियों लोगों को मौसमी फन वे सबजीयों को खाने के बारे में जानकारी परदान की पोशन कोडिनेटर शनीर ठाकुर ने जनम के बगत कम बजनवाले शिशू की संख्या में कमी लाना और अनीमिया से गरस्त महिलाओं कि शोरियों को हरी पतीदार सबजीयों को खाने वे बच्चे के जनम के दोरान एक घंटे के बीतर मा का प्रथम पहला गाड़ा दूद प्रथम टीके का कारे करता है पंचायत परधान पन्य देवी ने पोशन की सब्द दिला कर स्थानिया लोगों को पोशन का संदेश दिया इसमें भविन महिला मंडल अंगनवाडी कारे करता आशा कारे करता बाट सदस से वे स्थानिया लोगों ने बढ़ चरकर भाग लिया ने स्थानी लोगों को पोशन महा की सब्त दिलाई, तदा साथ ही प्रिवेशी का सिर्मती अनिता देवी ने स्थानी फल वो सब्जियों के बारे में लोगों को जागरो किया, इसमें मां का प्रत्म पहला गाडा दूद बच्चे के लिए कितना लावदायक होता है, क्योंकि जब बच्चे का जनम होता है तो बच्चे के जनम के दुरान सबसे पहले मां का पहला गाडा दूद ही बच्चे को पिलाया जाए, यह पिला गाडा दूद बच्चे को प्रत्म टेके का कारे भी करता है, वो छे महा तक केवल और केवल मां का ही दूद पिलाया जाए, छे महा के उपरांद उपरी आहार सुरू किया जाए वह साथ ही एक हाजार दिन जो बच्चे के लिए बहुत सुनहरे होते हैं जनम से लेकर के बच्चे के दो वर्स तक इस पंतराल में बच्चे का बहुत धिक मानिसिक वासारिक विकास होता है तथा बच्चा अपने आसपास के महोल वा परिवार के महोल से जो बातें सीखता है वो पूरा जिवन अपने कारेशेली में उसको अमल में लाता है तो सभी लोगों से स्थानी लोगों से यही गुजारिस इस कारेकरम में यही की गई कि अपने स्थानियां मुस्मी फल्व सब्जियों को अधिक से अधिक बढ़ावा दिया जाए वह लोहे की कड़ाई में बेंजन बना करके खाएं क्यूंकि लोहे की कड़ाई में खाना बनाने से जो है उसमें जो है आईरन की काफी मात्रा होती है जो बहुत हर नागरिक के लि वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर जरूर करें के लिए